जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। देवउठानी एकादशी की सभी भक्तों को हार्दिक शुभकामनाएँ। और जो है आज की हमारी वीडियो है, इसमें आप बताइए कि हनुमान जी की पूजा में विशेष तौर पर किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जो हम नॉर्मली रोज़ पूजा करते हैं। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अगर चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुँच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और मेरी जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की। हनुमान जी की पूजा में विशेष तौर पर ध्यान रखना चाहिए। एक भक्त ने इस प्रकार का अनुचित क्वेश्चन किया जिससे हमें लगा कि वीडियो बनाना सही है, क्योंकि <clears throat> जब इस प्रकार की समस्याएँ हमारे सामने आती हैं तभी हम उस चीज़ पर वीडियो बनाना ज़्यादा बढ़िया रहता है ताकि सबका कल्याण हो। हनुमान जी की पूजा जो है विशेष तौर पर वैष्णव रूप में करनी चाहिए। मान लो आप ये ये कई व्यक्ति ऐसा करते हैं जैसा कि उन्होंने, उनका क्वेश्चन क्या था, उनका क्वेश्चन ये था कि गुरुजी हम मंगल शनि को तो हर प्रकार का परहेज रखते हैं, लेकिन उसके अलावा हम परहेज नहीं करते हैं, तो क्या ये उचित है? तब तो हनुमान जी हमारी पूजा को स्वीकार कर रहे होंगे। ऐसा नहीं होता। देखो हनुमान जी जो हैं शुद्ध है, शाकाहारी है और सबसे बड़ी बात उनकी पूजा वैष्णव है। उनकी पूजा में आप जैसे कि मंगल शनि को मदिरा वगैरह छोड़ रहे हो और मांस का सेवन नहीं कर रहे हो, तो उसके अलावा आप इन चीजों का सेवन कर रहे हो और तब भी आप हनुमान जी की पूजा कर रहे हो, तो आपकी पूजा भैया स्वीकार नहीं होगी। ये बात आप स्पष्ट तौर पर सुन लीजिए। अगर आप हनुमान जी की शरण, हनुमान जी की शक्ति को पहले जान लीजिए क्या है। हनुमान जी की शक्ति अपार है। हनुमान जी की पूजा करने से आपको एक दिन एक, एक पीढ़ी नहीं तरती है। कभी आप सोचो कि इस देव की पूजा करने से एक पीढ़ी तर जाई। चारों जुग पर ताप तुम्हारा, प्रभु श्री राम और माता सीता का वरदान है इनके ऊपर कि चारों जुग में आपका प्रताप रहेगा। आपने जो भक्ति प्रभु श्री राम की करी है, जो उन्हें दुख से रहित किया है, जो आपने उनके काज संवारे हैं, माता सीता को आपका एक नाम सीता शोक विनाशक भी है, जिसमें माता शोक में थी, कोई आस नहीं हो रही थी, उस समय आपने जगत जननी माँ भवानी अम्बे के को शोक से रहित किया है। इससे खुश होकर स्वयं प्रभु श्री राम ने आपको वरदान दिया है।
चारों युग में आपका प्रताप रहेगा। ऐसे देव की पूजा करना, उनके मर्यादित कार्य करना आपके लिए बहुत ज्यादा उचित माना जाएगा। अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं मंगल शनि को ही हनुमान जी की पूजा कर रहा हूं और दिन मैं हनुमान चालीसा पढ़ रहा हूं और मदिरा का सेवन कर रहा हूं, मुंह में गुट मांस का सेवन कर रहा हूं, मुंह में गुटके डालकर हनुमान चालीसा पढ़ रहा हूं या कोई और गंदी चीजों खाकर आप हनुमान चालीसा का सेवन कर रहे हो, तो ये उचित नहीं है, ये आपके लिए उचित नहीं है। इस प्रकार से आप उस पूजा में दोष रहित कार्य कर रहे हो, दोषपूर्ण कार्य कर रहे हो, दोष उत्पन्न कर रहे हो आप अपनी पूजा के अंदर। खाम खा का दोष और भी ज्यादा उत्पन्न होगा आपके ऊपर। जो देखिए बाबा एक है लेकिन उनकी कृपा अनेक है, हर बच्चे के ऊपर उनकी कृपा का साया रहता है, उनके दूत भी अनेक हैं। अब सबसे बड़ी बात यह सोच के देखो कि जब आप इस प्रकार का कार्य करते हो, जब उनकी कृपा आपके ऊपर आती है, आपने आह्वान किया ना, आपने शुरू में देखिए क्या किया कि श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकर सुधार, बन रघुबल बिमल जसु जो दायक फलचार, बुद्धिहीन तनु जान के सुमरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या दो मोहि हरु कलेश विकार। मान लो आप प्रभु के चरणों की धूली को अपने मस्तक पर लगा रहे हो, आप उनका आह्वान कर रहे हो, प्रभु श्री राम का आह्वान कर रहे हो, और उसके बावजूद भी आप इस प्रकार का काम कर रहे हो, तो ये गलत है। कई बार कई व्यक्ति ऐसे भी होते हैं कि जागरणों में, मैंने ऐसा बहुत व्यक्तियों को देखा है कि जागरण में वो प्रभु श्री राम के भजन गा रहे होते हैं, हनुमान जी के भजन गा रहे होते हैं, लेकिन कई लोग ऐसे वक्ता होते हैं, लेकिन वो सुबह जैसे ही जागरण पूर्ण हो जाता है, कई झांकी लगाने वाले भी होते हैं, कई किस प्रकार के होते हैं, और बाद में जाकर वो थोड़ा सा जाकर सेवन कर लेते हैं। तो ये चीज उचित नहीं है। आप जिस स्वरूप को अपने ऊपर धारण कर रहे हो, उस स्वरूप को धारण करने के बाद इस प्रकार का कार्य कर रहे हो तो गलत है।
उनका मान सम्मान,
आप उनका अपमान कर रहे हो, उस शक्ति का अपमान कर रहे हो। ऐसा कार्य कभी भी नहीं करना। ऐसी करी हुई भक्ति कभी फल नहीं प्राप्त करती, बल्कि दोष देती है। हनुमान जी की, हनुमान जी ने आपसे धन नहीं मांगा, दौलत नहीं मांगी, क्योंकि उन्होंने एक ही बात की है कि मुझे कीर्ति ना वैभव ना यश चाहिए, मुझे राम नाम का केवल रस चाहिए। कि राम नाम जितना भी आपके मुख से निकलेगा तो उसी समय हनुमान जी की कृपा आपके घर में आने लग जाएगी। लेकिन और जब कई बार हम अपने मुख से राम राम कर रहे हैं, अब क्या होता है कि जैसा ही उन्होंने रात्रि को ये गलत काम किया, सुबह उठकर फिर वो रात्रि को वो होश नहीं होता, वो फिर पूजा करते हैं, तो वो मुंह में जो जो स्मेल होती है, जो मुंह में अंदर जो चीज है, जो, जो द्रव गया हुआ है, उसका असर जो है वो शरीर को सही नहीं रखता, वो शरीर में रोग उत्पन्न होती हैं, उससे कृपा नहीं होती, उससे आपके कुल देवी देवता भी आपका सहयोग नहीं करते हैं। कई बार हमारे घर के अंदर दरिद्रता रहती है, आपके पितृ देख रहे होते हैं कि इसने रात तो ये कार्य किया और ये अब ये कार्य कर रहा है। तो इस प्रकार की भक्ति आपको नुकसान दे सकती है। आप जब भी अगर हनुमान जी की भक्ति कर रहे हो तो मांस मदिरा का जो सेवन है उसको त्याग दीजिए। अगर हनुमान जी की कृपा चाहिए, आप हनुमान जी की अगर कृपा प्राप्त करना चाहते हो, इस चीज का त्याग कर दीजिए, आपके लिए बहुत ज्यादा उचित रहेगा। क्योंकि अगर आप सोचते हो कि मंगल शनि को ही हनुमान, सारे दिन बाबा के हैं, ये नहीं है कि मंगल और शनि ही विशेष है, सारे दिन बाबा के। अगर आप बाबा की भक्ति करना चाहते हो, एक जगह आप कहते हो कि बाबा की कृपा प्राप्त हो जाए और एक जगह आप मांस का सेवन कर रहे हो, तो ये गलत है। इस प्रकार का कार्य ना कीजिए। और सबसे बड़ी बात, उन्होंने वो अपने प्रति तो कभी सोचते ही नहीं, जन कल्याण में उनकी भक्ति करनी चाहिए, जन कल्याण के कार्य के लिए। जो दुखी है, दुखी ये नहीं अकेला कि इंसान ही दुखी है, जो पशु पक्षी जीव जंतु, इनकी भी सेवा। तो किसी भक्त का इस प्रकार का क्वेश्चन था कि मैं मंगल शनि को
नहीं, ये वीडियो बहुत जरूरी भी थी।
मंगल शनि को प्याज लहसुन तो बहुत एक छोटी सी लेवल है, लेकिन मांस मदिरा जो है मंगल शनि को नहीं खाता, बाकी दिन मैं खा लेता हूँ।
सभी लोगों के मन में होता है ये सवाल।
तो सबके मन में इस प्रकार का सवाल होगा, तो मैंने इस पर एक वीडियो बना दी। जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की।